Hello, welcome to WsCube Tech. आज की इस MATLAB के video में हम देखने वाले हैं Amplitude Modulated वेव के अंदर अगर मैं अलग-अलग Modulation Index लेता हूं तो उसका वेवफॉर्म कैसे दिखता है। तो ये हमने पहले एएम वेव के अंदर हमने Amplitude Modulated वेवफॉर्म को जनरेट कर रखा है। उसी एग्जाम्पल्स के अंदर हम कुछ मॉडिफिकेशन करेंगे। तो उस मॉडिफिकेशन के लिए हमने क्या किया, उसको पहले उस पूरे के पूरे प्रोग्राम फाइल को नए फाइल के अंदर पेस्ट करेंगे। तो नए फाइल के अंदर हमने पेस्ट कर दिया, यहाँ पे देखिए कंट्रोल सी और कंट्रोल we करके, और इसको हम सेव कर लेते हैं ए मॉड्यूलेशन के नाम से। और सेव करने के बाद हम क्या करेंगे कि अलग-अलग Modulation Index लेके हम उस Modulation Index के अकॉर्डिंग हम वेवफॉर्म को प्लॉट करेंगे, और वो भी अलग-अलग फिगर के अंदर। तो चलिए, ये तो था हमारा एएम वेव, इसको रन करके देख लेते हैं। तो ये हमारा एएम वेव था जिसके अंदर हमारा Modulation Index अभी ज़ीरो लेके रखा हुआ है। तो यानी हमारा जो पहला प्रोग्राम था उसके अंदर हम Modulation Index पॉइंट नाइन के लिए प्लॉट किया था। तो यहाँ पे देखिए ये हमारे पास आ गया, इस टाइप का एएम वेव था। अब इसी के अंदर हम चाहते हैं कि ये जो अलग-अलग Different Modulation Index के लिए हमारे पास एएम वेवफॉर्म जनरेट हो, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि सबसे पहले ये जो विंडो आया है फिगर वाला, उसको हम सेपरेट कर देते हैं। तो यहाँ पे डाल देते हैं फिगर। फिगर कमांड क्या करेगा, यहाँ से यहाँ तक जब तक कि नेक्स्ट फिगर हम नहीं लिखते हैं, जब तक कि ये क्या करेगा, एक ही फिगर विंडो के अंदर प्लॉट करेगा। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही मैं फिगर लिखा और यहाँ पे रन करता हूँ तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा फिगर वन। अब इसी के अंदर हम चाहते हैं कि सब प्लॉट के अंदर अलग-अलग Modulation Index के लिए, सपोज तीन Modulation Index ही लेना चाहता हूँ, तो उसके अंदर ही सपोज पॉइंट वन के लिए लेते हैं, पॉइंट फाइव के लिए और पॉइंट नाइन के लिए, तो क्या डिफरेंस दिखता है अपने को। तो चलिए अलग-अलग Modulation Index के लिए हम प्लॉट करते हैं, बट यहाँ पे हमें लेना है फिगर कमांड। फिगर कमांड क्या करेगा, ये अलग ही विंडो के अंदर प्लॉट करेगा। तो ये देखिए एक फिगर हम ऑलरेडी ले चुके हैं यहाँ पे, ये देखिए ऊपर। तो ये फिगर क्या करेगा, इन तीनों वेवफॉर्म को, यानी इसको, इसको और इसको एक विंडो पे प्लॉट करेगा और ये दूसरा फिगर नेमिंग दे देगा और वहाँ प्लॉट करेगा। तो हम वापस से सब प्लॉट कमांड यूज़ कर सकते हैं, सेम थ्री कॉमा वन कॉमा वन। इसके अंदर अब हम क्या करेंगे, हमें प्लॉट करना है एएम वेव। तो एएम के अंदर हम क्या करेंगे, वापस एएम वेव को यहाँ पे ले लेंगे, कंट्रोल we करके, और यहाँ पे हम एम की वैल्यू बस चेंज कर देंगे। तो एम की वैल्यू हमारे पास अब जो हो जाएगी वो हो जाएगी।
ज़ीरो पॉइंट वन, यानी पहले हम प्लॉट कर रहे हैं पॉइंट वन के लिए, और फिर हम इसका नाम देते हैं ए एम वन ले लेते हैं ताकि प्लॉटिंग में सिंपल हो। तो हमने ए एम वन ले दिया। सब प्लॉट को हम नीचे लिख देंगे, ऊपर लिखे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हम नीचे लिख देंगे ताकि हमारा जो डिफ्रेंसिएशन हो वो बहुत आराम से हम देख सकें कि कहाँ पे क्या सिग्नल लिया हुआ। तो ये ए एम वन लिया हुआ है Modulation Index जिसकी वैल्यू पॉइंट वन है। अब हम क्या करेंगे, सेम वैल्यू को कॉपी करेंगे और m equals to point five के लिए लेंगे और यहाँ पे हम इसका नाम दे देंगे ए एम टू, यानी अब Modulation Index जो है पॉइंट फाइव के लिए हमारे पास ए एम टू आ गया। सिमिलरली Modulation Index पॉइंट नाइन के लिए हम ले लेते हैं, पॉइंट नाइन के लिए हमारे पास ए एम थ्री आ गया। तो हम इन तीनों को प्लॉट करने वाले हैं। ये तीनों क्या है, अलग अलग Modulation Index हो गए। हमारे पास Modulation Index हो गया, यहाँ पे देखिए पहले पॉइंट वन के लिए, फिर पॉइंट फाइव के लिए, फिर पॉइंट नाइन के लिए, ये A M one, A M two, A M three आ गया। अब हम फिगर कमांड को जब प्लॉट करते हैं वहाँ पे लिखना ज़्यादा बेटर रहता है, तो हमने एम को वैल्यूज़ असाइन कर दी। अब हम यहाँ पे फिगर कमांड यूज़ लेंगे। ये हमारा वेवफॉर्म आ चुका है, अब हमें सिर्फ प्लॉट ही करना है। तो प्लॉट करने के लिए हम प्लॉट कमांड का यूज़ करेंगे। अब हम लेंगे टी कॉमा टी तो पहले वाला ही है जो चल रहा है, और यहाँ पे हम लेंगे ए एम वन। अब ए एम वन लिया तो हमारा क्या होगा, Modulation Index पॉइंट वन के लिए, तो हम इसके अंदर X label Y label as it is रख देते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक्स लेवल और वाई लेवल और टाइटल हम सेम कॉपी कर ले रहे हैं एम वेव वाले से ही, और यहाँ पे पेस्ट कर दे रहे हैं। तो टाइम लिख दिया, एम लिख दिया और M signal with M equals to यानी Modulation Index इक्वल्स टू यहाँ पे आ गया ज़ीरो पॉइंट वन, ये Modulation Index पॉइंट वन के लिए है। अब सिमिलरली हम इसी को कॉपी कर लेते हैं पूरा का पूरा, और इसके अंदर हम पोजीशन जस्ट चेंज करेंगे और Modulation Index की वैल्यू चेंज करेंगे। तो इसको कॉपी कर लिया और यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया। कॉपी पेस्ट इसलिए कर रहे हैं ताकि हमें बार बार उस कमांड को टाइप नहीं करना पड़े। तो देखिए अब ध्यान ये रखना है कि हमें पोजीशन भी चेंज करनी है। तो सब प्लॉट में पोजीशन चेंज कर दी, सेकंड पोजीशन। यहाँ पे अब हमें ए एम टू लेना है, ये टाइम और एम सिग्नल ही आएगा, बट अब Modulation Index यहाँ पे देखिए दूसरा सिग्नल लिया है वो पॉइंट फाइव के लिए लिया है, तो यहाँ पे लिख देते हैं पॉइंट फाइव। अब सिमिलरली पॉइंट नाइन के लिए लेना है, तो यहाँ पे प्लॉट किया as it is copy paste करके, यहाँ पे देखिए अब थर्ड जो पोजीशन है वो हम ले लेंगे ए एम थ्री। यहाँ देखिए ए एम थ्री हमने प्लॉट के अंदर चेंज कर दिया है, टाइम और A M as it is रहेगा। A M signal with modulation index यहाँ पे हम ले लेंगे पॉइंट नाइन, क्योंकि अब हम पॉइंट नाइन के लिए प्लॉट कर रहे हैं। ये एम थ्री है वो हमारा।
यहाँ पे देखिए ए एम थ्री है वो हमारा पॉइंट नाइन के लिए है। तो इस तरीके से हम तीनों को प्लॉट कर दिया, बट अब इसके अंदर डिफ्रेंशिएशन ये आएगा कि दो फिगर आने चाहिए। तो चलिए इसको एक बार रन करते हैं फिर देखते हैं। तो जैसे रन किए यहाँ पे देखिएगा आप कि दो सिग्नल आया है या दो फिगर विंडो आए हैं, एक फिगर वन जिसके अंदर ये तीन आए हैं, दूसरा फिगर जिसके अंदर ये तीन आए हैं। यानी सब प्लॉट को हमने दो बार भले ही यूज़ किया हो लेकिन उसको अलग अलग फिगर में यूज़ किया है। तो फिगर कमांड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, आप जितने फिगर में अलग अलग वेवफॉर्म को लेना चाहते हैं तो उसको ले सकते हैं। या अगर एक ही विंडो के अंदर लेना था तो हम इसके अंदर सब प्लॉट के अंदर एक ही विंडो के अकॉर्डिंग हम देखेंगे कितने रो और कितने कॉलम्स चाहिए। तो बट यहाँ पे हमने अलग अलग डिफ्रेंशिएशन के लिए फिगर कमांड को स्टडी करने के लिए भी हमने फिगर लिया, तो इसलिए हमने इसको अलग अलग विंडो में लिया। तो यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं ईजिली ये Different Modulation Index के वैल्यू के साथ हमारा ए एम वेव आया है और ये हमारे पास इंफॉर्मेशन सिग्नल, कैरियर सिग्नल और ए एम मॉड्यूलेटेड वेव जो हमने पहले प्रोग्राम में या पहले वीडियो में किया था, जो सिर्फ ए एम वेव जनरेट किया था। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही Modulation Index पॉइंट ज़ीरो के पास आता है तो इसका मॉड्यूलेशन है, यहाँ पे देखिए मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू ऑलमोस्ट सेम है। अगर ज़ीरो कर देता हूँ तो मिनिमम और maximum value as it is आएगा। यहाँ पे इसको थोड़ा सा बड़ा करके फिर देखते हैं। यहाँ देखिए ये हल्का सा शेप कवर कर रहा है मैसेज सिग्नल का, बट यहाँ पे जो मॉड्यूलेशन है वो बहुत ही कम है, यानी Modulation Index की वैल्यू बहुत ही कम है पॉइंट वन। यहाँ पे पॉइंट फाइव में देखिएगा मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू फिफ्टी परसेंट होता है, यानी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू यहाँ पे देखिए ये अगर हमारे पास टू पॉइंट फोर है तो ये वन पॉइंट टू आना चाहिए मिनिमम वैल्यू। तो इस हिसाब से ये हमारा Modulation Index पॉइंट फाइव हो गया। सिमिलरली पॉइंट नाइन यानी ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट मॉड्यूलेशन के पास है, तो ये वाला जो पीक है यहाँ पे देखिएगा पॉइंट बहुत ही पॉइंट वन और यहाँ पे अगर लें तो ये मैक्सिमम वैल्यू नाइन्टी परसेंट के आसपास आता है। तो इस हिसाब से हम Different Modulation Index के लिए प्लॉट कर सकते हैं। अगर मैं Modulation Index यहाँ पे ज़ीरो ले लूँ तो ज़ीरो पे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे एक ही वेवफॉर्म आएगा, वो स्ट्रेट लाइन आएगी यहाँ पे, यानी एम्पलीट्यूड का सिग्नल सेम आएगा जो हमने टू लिया हुआ है। और अगर हम Modulation Index वन ले लें तो वन के अंदर क्या होगा, मैक्सिमम पीक आएगा और मिनिमम हमारे पास ज़ीरो आएगा। तो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड आएगा हमारे पास टू वोल्ट, क्योंकि हमने ऑलरेडी टू से मल्टीप्लाई कर रखा है, तो दोनों सिग्नल टू और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो मैक्सिमम फोर वोल्ट तक जाएगा, यानी यहाँ पे जो एम्पलीट्यूड है वो फोर तक जा सकता है और मिनिमम आएगा वो ज़ीरो पे आएगा। तो अभी इस वीडियो में हमने अलग अलग मॉड्यूलेशन के लिए प्लॉट किया है, आप एम की वैल्यू अलग अलग चेंज करके प्लॉट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे पॉइंट नाइन को अगर मैं एक बार वन रख के देखता हूँ फिर ये क्या आउटपुट देता है। तो पॉइंट नाइन की जगह हमने क्या किया, ये देखिए पॉइंट नाइन की जगह हम दूसरे वेवफॉर्म में जाएँ, देखिए सब plot one comma three comma three A M three के पास जाना है, उसके अंदर हमें वैल्यू चेंज करनी है वन।
m equals to one, और फिर इसको रन करना है। तो जैसे ही रन करेंगे यहाँ पे देखिएगा मैक्सिमम वैल्यू ये हमारे पास फोर को टच कर रहा है और मिनिमम वैल्यू हमारे पास ज़ीरो हो गया। पहले यहाँ पे कुछ वेवफॉर्म आ रहा था लेकिन अब यहाँ पे ज़ीरो हो गया, एग्जैक्टली ज़ीरो। इसको बोलते हैं हंड्रेड परसेंट मॉड्यूलेशन। और यहाँ पे अगर मैं इसको ज़ीरो कर दूँ तो ये पूरा का पूरा एम्पलीट्यूड होगा वो कांस्टेंट हो जाएगा। तो चलिए इसको मैं ज़ीरो कर देता हूँ पहले वाले पार्ट में। तो अगर फिगर देखिए सेकंड के अंदर ए एम वन के अंदर जाना है, ए एम वन के अंदर हम इसको ज़ीरो कर रहे हैं तो Modulation Index अब जो हो जाएगा वो ज़ीरो के लिए हो जाएगा, ध्यान दीजिए। उसके बाद ये Modulation Index वन के लिए हो जाएगा, लास्ट वाला वैल्यू था क्योंकि हमने इसके अंदर m की वैल्यू वन रखी है। तो ये देखिए m की वैल्यू ज़ीरो के लिए ले लिया और वन के लिए ले लिया, तो ज़ीरो या तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो लिख दें या फिर ज़ीरो लिख दें, एक ही बात है। अब इसको रन करते हैं, तो रन करने पे ये देखिए ये तो पहला वेवफॉर्म आ गया था ये वाला। तो एज इट इज़ कैरियर है वो ट्रांसमिट हो रहा है हमारे पास। देखिए यहाँ पे ये जो कैरियर सिग्नल था वो एज इट इज़ ट्रांसमिट हो रहा है ए एम सिग्नल में जब Modulation Index ज़ीरो हो। यहाँ से देख सकते हैं एज इट इज़ कैरियर ही ट्रांसमिट हो रहा है। जब Modulation Index फिफ्टीन परसेंट हो तो ए एम वेव आ रहा है। जब Modulation Index हमारा हंड्रेड परसेंट हो तो यहाँ पे देखिए ये पॉइंट नाइन था, इसको थोड़ा सा बराबर कर देते हैं तो पॉइंट नाइन में यहाँ पे जो है, यहाँ पे हल्का सा आपको दिखेगा सिग्नल, लेकिन जैसे Modulation Index वन के यानी हंड्रेड परसेंट यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा। तो इस तरीके से हम Modulation Index को आइडेंटिफाई करके फॉर्मूले के अकॉर्डिंग भी निकाल सकते हैं। Modulation Index होता है V max minus V mean upon V max plus V mean. V max यानी maximum value of A M wave और वी मीन मानी मैक्सिमम या minimum amplitude of A M wave. दोनों का रेशियो अगर हम निकालते हैं V max minus V mean upon V max plus V mean करके, तो ये Modulation Index निकल जाता है। और ध्यान रखिए ज़ीरो और वन के बीच में ही Modulation Index होता है। तो ये तो था हमारा A M wave different different modulation index के साथ। होपफुली आप लोगों को समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.